One welcome to my channel. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज इस वीडियो में बात करेंगे क्या ए एस I steno का स्किल टेस्ट दोबारा होगा, सॉफ्टवेयर में क्या प्रॉब्लम आ रही थी, आखिर बच्चे क्यों फेल हो रहे थे, कितने चांसेस हैं, कैसे कैसे क्या आगे प्रोसेस होने वाला है, क्या स्किल टेस्ट सच में दोबारा होगा, क्या आप तैयारी जो कर रहे थे स्टेनो की अच्छे से आपको कंटिन्यू करनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे एस्पिरेंट्स हैं जो टाइपिंग में एच सी एम की फ़ेल हुए थे, लेकिन उससे भी ज़्यादा प्रॉब्लम आई ए एस एस स्टेनो में कि बहुत सारे एस्पिरेंट्स हैं जहाँ पे कुछ सेंटर है जहाँ पर बच्चे पास ही नहीं हुए। जैसे लखनऊ के बच्चों ने बताया कि उनके सेंटर में कोई पास नहीं हुआ, भोपाल में बताया, अलग अलग बच्चों ने रिव्यू भी दिया कि उन्होंने 800 से ज़्यादा वर्ड टाइप किए, फिर भी उनकी 92 मिस्टेक्स, 42 मिस्टेक्स, 52, 57 ऐसे करके बहुत ज़्यादा मिस्टेक्स भी निकल कर आए हैं। तो बहुत सारे एस्पिरेंट्स हैं जो टाइपिंग पास नहीं कर पाए हैं ऐसा स्टेनो का स्किल टेस्ट। तो यहाँ पे इस वीडियो में आज बात करें यहाँ कि प्रॉब्लम क्या आ रही थी सॉफ्टवेयर में, बैक स्पेस का एरर क्या हो रहा था जिस वजह से बच्चे पास नहीं कर पाए, और क्या इसका दोबारा स्टेनो टेस्ट होगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं, ये जो जैसे C R P F S C M का टाइपिंग हुआ था, उन, उनका CRPF का एक अलग से सॉफ्टवेयर था जिसमें हम लोग टाइप कर रहे थे। अगर there is an old man, तो अगर there is an old man की जगह किसी ने लिख दिया there is a old man, तो जो ए स्किप किया है वो एरर काउंट हो रही थी। और बहुत सारे अलग अलग चीज़ें थी, जैसे back space S C M typing में अलाउड नहीं थी, लेकिन स्टेनो में अलाउ होती है, बट फिर भी बच्चों ने बताया कि बैक स्पेस का एरर ए एस I steno में आ रहा था, जिसकी वजह से बहुत सारे बच्चे फेल हो गए हैं स्किल टेस्ट में। और वहाँ पर सबसे पहले तो बात कर लेते हैं dictation. अगर किसी बच्चे ने वहाँ पर ए एस I steno का dictation लिखा है और dictation में अगर उसका कोई वर्ड मिस हो गया है, क्यों वर्ड मिस क्यों हो गया है? क्योंकि वहाँ पे जो डिक्टेटर बोल रहे हैं ना, उनकी स्पीड फ्लक्चुएट हो रही है, मतलब कि कभी ज़्यादा बोल जल्दी बोल रहे हैं, कभी धीमे, मतलब कि उनकी स्पीड ये मान लो आप नाइन्टी प्लस तो है ही। बहुत सारे बच्चा बच्चे बता रहे हैं कि उनकी पिचानबे की स्पीड है, बहुत जल्दी जल्दी बोल रहे हैं, बल्कि यहाँ पर जो स्टेनो में dictation की स्पीड आप लोगों को बोली जानी चाहिए, जिस हिसाब से आपको वर्ड्स लिखने हैं, आपको dictation में 80 वर्ड पर मिनट यहाँ पर लिखना था, लेकिन डिक्टेटर की स्पीड की वजह से यहाँ पर बच्चे लिख तो रहे हैं, लेकिन बीच बीच में उनके वर्ड छूट जा रहे हैं। और बहुत सारे बच्चे जिसकी वजह से इनको स्किल टेस्ट में फेस करना पड़ा है, क्योंकि जब आप वहाँ पर टाइपिंग करोगे आपको कीबोर्ड मिलेगा, कंप्यूटर मिलेगा, आपको वहाँ पर जब कीबोर्ड में स्किल टेस्ट देना होगा तो बहुत सारे बच्चों को प्रॉब्लम भी आई। एक बच्चे ने बताया कि उसने जब टाइप कर लिया उसके बाद वहाँ पर बताया गया कि उसमें उनको नंबर्स भी लिखने थे। अब बताइए, बच्चे ने जब टाइप कर दिया, स्किल टेस्ट दे दिया है, आधा उसका कुछ ही लाइंस बची हैं, तब वहाँ पर बता रहे हैं कि उन्हें नंबर्स भी इंसर्ट करने थे। तो ये तो कोई बात नहीं हुई ना।
वहाँ पर ए एस I steno का भी सॉफ्टवेयर बिल्कुल अलग है। अगर लिखा हुआ है there is an old man तो वहाँ पर भी आपको देयर अ ओल्ड मैन अगर किसी ने लिख दिया तो इस गायब कर दिया तो वो एरर काउंट होती चली जा रही है उसके आगे। मतलब कि अगर किसी ने dictation लिखा था कि यहाँ पर बहुत लोग, अगर उसने लिखा यहाँ पर बहुत लोग और उसने स्किप कर दिया यहाँ पर लोग बहुत गायब कर दिया अगर, तो वो उसकी एरर काउंट होगी dictation में। लेकिन अगर सॉफ्टवेयर में जब स्किल टेस्ट देगा, अगर उसने लिख दिया यहाँ पर लोग या यहाँ पर लोग हैं, जो कि उसको लिखना चाहिए था यहाँ पर बहुत लोग हैं, तो मतलब यहाँ पर लोग बहुत वर्ड गायब कर दिया ना, बहुत के आगे जो भी वो लिखेगा वो एरर काउंट हो रही थी। जैसे कि एस एम टाइपिंग में था ना कि अगर रॉन्ग वर्ड स्किप कर दिया और फिर स्पेस दे दिया, डबल स्पेस दे दिया, तो वहाँ पर एरर्स काउंट करने के कुछ तरीके थे। But A S I steno में क्या है, अगर किसी ने dictation में कोई वर्ड स्किप कर दिया तो फिर स्किल टेस्ट में भी उसकी एरर्स काउंट होते चले जा रहे हैं, क्योंकि CRPF का जो सॉफ्टवेयर है उसमें अपडेट है पहले से ही, जो आपको matter वहाँ पर dictation में बोला जाएगा वो ऑलरेडी पहले से ही सेव होता है उनके सॉफ्टवेयर में, चाहे वो C R P F S C M का हो या फिर ए एस I steno का है। तो उनके जो सॉफ्टवेयर, उनका जो सॉफ्टवेयर होता है उसमें जो matter पहले से ही वहाँ पर सेव है, तो जब आप टाइप करोगे ना तो वो matter word to word match करता है सॉफ्टवेयर। अगर आपने कोई एक दो वर्ड स्किप कर दिया dictation में और फिर स्किल टेस्ट में तो मिस हो ही जाएगा, तो फिर क्या है कि वो एरर काउंट होता चला जाता है। ऐसे ही C R P F S C M typing में भी है कि वहाँ पर जो पैरा फीड किया गया उसमें कंप्यूटर में, सॉफ्टवेयर में, अगर आप उससे मैच करके एग्जैक्ट वर्ड नहीं लिख रहे हो तो वो एरर्स काउंट हो रही थी। ऐसे ही यहाँ पर dictation में अगर आपने छोटे बड़े एक भी कोई भी वर्ड मिस किया और फिर स्किल टेस्ट में अगर आपके वही वर्ड मिस हो रहे हैं तो वहाँ पर वो एरर्स काउंट होती जा रही हैं। यहाँ पर back space A S I steno में अलाउ होनी ही चाहिए, लेकिन यहाँ पर बच्चे बता रहे हैं कि बैक स्पेस अगर वो प्रेस कर रहे हैं तो वहाँ पर बहुत सारी एरर्स काउंट होती जा रही हैं। यहाँ पर आपको 800 वर्ड टाइप करने, लेकिन फिर भी बच्चों ने 800 वर्ड से ज़्यादा टाइप किया, फिर भी उनकी 70, 72, 95 बहुत मिस्टेक्स काउंट होती चली आई। तो इसका रीज़न यही है कि CRPF अपने खुद के सॉफ्टवेयर में करा रहा था और उसमें पहले से ही जो dictation आपको पैरा बोला जाता है, matter बोला जाता है, वो फीड है, तो उसी के बिहाफ में उसके बराबर वर्ड्स लिखे लिखने हैं आपको। अगर जो बच्चे नहीं लिख पा रहे हैं उससे मैच करके एग्जैक्ट वर्ड, तो उनकी एरर्स काउंट होती जा रही। और ये बात चाहे आप हो या कोई भी हो, dictation जब बोला जाता है तो स्पीड उनकी अलग रहती है, उनका बोलने का तरीका अलग रहता है, प्रोनाउंसिएशन अलग रहता है, तो हंड्रेड मतलब हंड्रेड परसेंट पूरे वर्ड टू वर्ड मैच करके बहुत कम बच बहुत कम ही, बहुत रेयर है कि लिख पाएँ। एक ना एक दो वर्ड कहीं ना कहीं बच्चों से मिस हो ही जाते हैं, लेकिन वही चीज़ यहाँ पर स्किल टेस्ट में फ़ेल करा रही है बच्चों को, क्योंकि उनका सॉफ्टवेयर ही बिल्कुल अलग है। Dictation बहुत अच्छे से, बहुत ध्यान से सुनो फिर भी, लेकिन एक दो वर्ड्स वहाँ पर मिस हो ही जाते हैं। तो ये तो समझ में आ रहा है कि सीधी सीधी बात है, अगर पेपर में dictation बोलने के बाद चेक होता तो जो वर्ड आपने गलत लिखा होता है या जो वर्ड आपने मिस किया होता है सिर्फ वही एरर काउंट होती। लेकिन CRPF steno सॉफ्टवेयर में होने की वजह से आपकी बहुत ज़्यादा एरर्स काउंट होती चली जा रही है। अगर आपने एक दो वर्ड मिस कर दिए उसके आगे की फिर वो एरर्स काउंट होता चला जा रहा है, जिसके तहत बच्चे ज़्यादा फेल हो रहे हैं। तो आप लोग मेल करिए अपना, जो भी बच्चे हैं फिर डिस्क्वालीफाई होकर आए वो मेल करें कि सर ऐसा ऐसा क्यों हुआ, ऐसा तो नहीं होता है, ऐसा सॉफ्टवेयर इस आपने बनाया है, आप लोगों ने इसके बारे में नोटिफिकेशन में भी नहीं बताया, ना डिटेल्स प्रोवाइड करी, और हम लोगों ने वहाँ पर जाके सारी चीज़ें फेस करी, जिसकी वजह से हम लोग को वहाँ पे निराश होना पड़ा, डिस्क्वालीफाई। मतलब बहुत अच्छे से अपना पूरा जो प्रॉब्लम था आपको वो वहाँ पर उनको मेल करिए, एप्लीकेशन दीजिए, जिससे कि वहाँ पर आपकी सुनवाई हो। क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं जिनकी स्टेनो में बहुत अच्छी स्पीड थी, ninety ninety nine with accuracy करते थे, लेकिन फिर भी वहाँ पर वो डिस्क्वालीफाई हो चुके हैं। तो आप लोगों से मैं यही बोलूँगी कि स्किल टेस्ट दोबारा हो, इस वजह से आप लोग जिसका भी वहाँ पर है एस I steno वो जा रहे हैं देने, तो वो अपनी बात वहाँ पर बोलें, पहले से ही वहाँ पर वो पूछ लें सेंटर में कि सर सॉफ्टवेयर कैसे क्या काउंट करेगा, आप dictation बोलोगे हम लोगों को तो कैसे क्या क्या चीज़ें होंगी। वहाँ पर पाँच मिनट का ट्रायल भी आपको dictation का दिया जाएगा, तब उनकी स्पीड सही होती है, बट लेकिन जब एग्जैक्ट dictation आपको बोला जाएगा तो उनकी स्पीड बहुत तेज़ हो जाती है। आप अपना पेंसिल इरेज़र लेके जाना। एक बच्चे ने बताया कि वहाँ पर उसको सेंटर में पेंसिल दिया गया था, तो उसने पहले तो dictation लिख लिया, लेकिन एक दो चीज़ें थी जो उसको बाद में चेंज करनी थी, तो उसने सोचा कि चलो अभी हम इरेज करके इसको बाद में लिख लेंगे, लेकिन जैसे dictation ख़त्म हुआ वहाँ पे पेंसिल ले ली गई, तो उसको इतना भी समय नहीं मिला कि वो इरेज करके जो उसने गलतियाँ करी थी वो सही कर पाए। तो इन सब चीज़ों का वहाँ पे पहले से ही डिस्कशन कर लेना, अपनी क्वेरी पूछ लेना सर से कि क्या है कैसे नहीं, लेकिन आप फिर भी अपना डॉक्यूमेंट्स, पेंसिल, इरेजर सारी चीज़ें लेकर जाना, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं जो अपना अलग-अलग सेंटर का रिव्यू दे रहे हैं कि कैसे क्या-क्या चीज़ें हुई, उसी के बिहाफ में मैं आप लोग को बता रही हूँ, जिससे कि आगे जिन बच्चों का उनको प्रॉब्लम ना हो, आगे जिनका है वो जाएंगे तो वहाँ पर वो सर से पहले ही पूछ लें कि सॉफ्टवेयर में एरर्स काउंट होंगी, बैक स्पेस हमें अलाउ होगी कि नहीं। जो भी आपके डाउट्स हो आप वहाँ पे पहले ही कंफर्म कर लेना, जिससे कि आप टाइपिंग स्किल टेस्ट उसका पास कर सको, जिससे कि आपको प्रॉब्लम ना हो। क्योंकि बहुत सारे सेंटर्स हैं जहाँ पर एक भी बच्चे पास नहीं हुए हैं, सिक्सटी सिक्सटी के बैच बने लेकिन फिर भी वहाँ पर बच्चे पास नहीं हुए हैं। तो मैं तो यही बोलूँगी कि आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप लोग पहले ही वहाँ पर सर से पूरे डाउट्स क्लियर कर लेना, कंफर्म कर लेना, पूछ लेना सारी चीज़ें, जिससे कि आपको वहाँ पर कोई प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। बाकी यहाँ पर शायद चांसेस हैं कि ए एस I steno का स्किल टेस्ट होने हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर बहुत जितनी पोस्ट है उसमें से बहुत ही कम बच्चे पास हुए। कोई कोई सेंटर में तो एक तरीके से आप ये कह सकते हो खाता ही नहीं खुला, वहाँ पे जीरो बच्चे ही पास हुए हैं, एक भी नहीं हुए मतलब।
एक भी बच्चे साठ में इतना क्या, इसका ऐसा कैसा सॉफ्टवेयर आ रहा है कि साठ बच्चों में एक भी बच्चा पास नहीं हो रहा है। साठ साठ के बैच बन रहे हैं, एक भी बच्चा पास नहीं हो रहा है। ये तो पॉसिबल नहीं है ना। इस, ये तो मतलब अनबिलीवेबल थिंग हो गई कि बच्चों की ninety ninety eight, ninety three, ninety two accuracy वाले भी बच्चे फेल हो रहे हैं, क्योंकि CRPF का सॉफ्टवेयर जो है वो बिल्कुल अलग है और वो अलग तरीके से एरर काउंट कर रहा है। इस वजह से मैं आप लोगों से बोल रही हूँ कि आप लोग मेल करिए, एप्लीकेशन दीजिए, वहाँ पर ऑफिसर्स इस बात पे फिर ध्यान देंगे, क्योंकि ये जो भर्ती विभाग है वो सोच, सोचेगा फिर कि ए एस I steno में आखिर इतने बच्चे फेल किए हुए हैं, हमने ये जो सॉफ्टवेयर दिया है इसमें आखिर ऐसा क्या था, बच्चे समझ नहीं पाए, तो वो नोटिफिकेशन में पहले से उस चीज़ को बताएंगे और फिर आप लोगों की सुनवाई होगी कि हो सकता है कि स्किल टेस्ट दोबारा हो जाए। तो मैं आप लोगों से यही रिक्वेस्ट करूँगी कि जिनका डिस्क्वालीफाई हो गया है वो अपनी प्रैक्टिस करते रहें, क्योंकि अगर इसका स्किल टेस्ट दोबारा हो जाएगा तो आपके चांसेस होंगे पास करने के। तो आप लोग अपनी तैयारी अच्छे से करते रहिए, स्किल टेस्ट की प्रैक्टिस करते रहिएगा कि अगर अचानक इसका मान लो आगे चल के अगर बहुत सारा ट्वीट करते हैं लोग, बहुत सारे उनके पास क्वेरी जाती हैं, एप्लीकेशन रिक्वेस्ट जाते हैं, तो हो सकता है कि वो स्किल टेस्ट दोबारा कराए, तो आप लोग के पास तब समय नहीं होगा इस स्टेनो की प्रैक्टिस करने का। तो आप लोग अपनी प्रैक्टिस जारी रखिएगा, जिससे कि अगर इसका स्टेनो का स्किल टेस्ट दोबारा होता भी है तो आप लोग वहाँ पर क्वालिफाई कर ले जाओ। एंड I think जो भी एस्पिरेंट्स हैं जिन्होंने डिस्क्वालीफाई किया वो निराश ना हो सकता है कि उन्हें सेकंड मौका मिल जाए स्किल टेस्ट दोबारा देने का, क्योंकि यहाँ पर सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम एक सेंटर दो सेंटर नहीं, हर जगह हर सेंटर में बच्चों को आई है। और बहुत सारे बच्चे जो अच्छा खासा स्टेनो जिनको आता है, कई साल से प्रैक्टिस कर रहे थे विद एक्यूरेसी, लेकिन फिर भी वो यहाँ पर फेल हुए हैं। तो आप लोग अपना उनको मेल करिए, अपना बोलिए कि क्या क्या प्रॉब्लम वहाँ पर फेस करनी पड़ी है, आप पूरा वहाँ पर उनको डिस्क्राइब करिए, अपनी प्रॉब्लम बताइए। बाकी जिनका है वो अपना वहाँ पर सेंटर में पहले ही सारी चीज़ें पूछ लें। बाकी और कोई फर्दर अपडेट आती है स्किल टेस्ट की दोबारा होगा नहीं होगा, कब होगा, कैसे होगा, वो सारी अपडेट मैं आपको करूँगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि और भी फर्दर डिटेल्स मैं आपको प्रोवाइड कर सकूँ। Please like, share and subscribe my channel. Thank you for update. यहाँ पर थैंक यू फॉर अपडेशन. जो बच्चे टाइपिंग पास करके आए हैं एस सी एम की, उन्होंने भी रिव्यू दिया था, ए एस आई भी स्टेनो भी दिया था। जो भी बच्चे करके आए उन, उन्होंने मुझे रिव्यू दिया, जिसकी वजह से मैं आप लोग को हेल्प कर पा रही हूँ। बाकी मैंने भी दिया था तो जो मुझे डिटेल पता थी, बाकी वहाँ के CRPF कैंपस में एक दो लोगों से बात करके मैं आप लोगों को डिटेल्स प्रोवाइड कर पा रही हूँ। स्किल टेस्ट जल्द हो जल्द होगा, देर में होगा, कब इसकी सुनवाई होगी, कैसे क्या होगा, मैं आप लोगों को बाकी लोगों से कनेक्ट करके, ऑफिसर्स हैं जो एक दो लोग साथ जिनको जानती हूँ मैं CRPF कैंपस में वर्क करते, उनसे कनेक्ट करके मैं आप लोगों को डिटेल्स प्रोवाइड करने की कोशिश करूँगी। बाकी मैं यही बोलूँगी आप अपने स्टेनो की प्रैक्टिस करते रहिएगा, क्योंकि यहाँ पर एट एट हंड्रेड वर्ड्स आपको टाइप करने थे, जिसमें से फाइव परसेंट एरर अलाउ थी, मतलब आठ सौ शब्द में अगर आपकी चालीस गलतियाँ थी तो वो माफ़ थी। जैसे कि C R P F S C.
में भी था कि अगर आपने 400 वर्ड टाइप किए तो आपकी पाँच परसेंट गलतियाँ अलाउ थी, मतलब बीस परसेंट गलतियाँ माफ़ थी। तो इस तरीके से आप स्टेनो अपना प्रैक्टिस करते रहिए, अपनी स्पीड मेंटेन रखिए, जिससे कि आप अगर स्किल टेस्ट इसका दोबारा होता है तो आप अपना टाइपिंग पास कर पाएँ। Please like, share and subscribe my channel for further updates. Thank you for watching.